मोधी जी आपको News18 Network को यह exclusive interview देने का बहुत बहुत धन्यवाद आपने अपने punishing schedule से हमारे लिए समय निकाला इस interview को हम थोड़ा अलग तरीके से करेंगे कुछ big picture questions पूछेंगे शुरुवात में हमारे संग हमारे दो colleagues जुड़े हुए हैं एक महराश्चा के anchor हैं दूसरे हमारे करनाटका के editor हैं यह दो states अहम हैं इस चुनाव में तो हमने सोजा कि थोड़े सवाल भी आपसे करेंगे शुरू करते हैं पहला सवाल सब्सक्राइब आपको और आपके सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार और मुझे अच्छा लगा कि आपने अपने साथ करनाटका और महराश्चा को भी जोर दिया है तो एक पकार से आपने मेरी मदद की है वरना तीनों को अलग अलग इंटरू देता तो शायद मुझे और जादा टाइब दे रहा पड़ता बहुत दनिवाद स्वागत है आपका नेट्वर केटिंग से पहला सवाल मोदी जी हम लोग पूरे देश का ब्रहमन कर रहे हैं इधर दर जा रहे हैं हम लोग साउथ में थे बिहार गए और भी महराश में भी थे तो हर जगे ये देखा गया है कि चाहे विपक्ष से बात करें चाहे आपके उमीदवारों से बात करें लोग कहते हैं कि जब मोदी जी यहां आएंगे तो सब कुछ बदल जाएगा अभी कुछ नहीं कह सकते हैं मोदी जी आएंगे तो हो सकता है स्वीप हो जाए हो सकता है सीप निकल जाए तो क्या दो हजार चॉबिस के इस चुनाव को हम नरेंद्र मोदी पर एक रेफरेंडम की तरह देख सकते हैं जन मत संग्रह की तरह देख सकते हैं अब ये तो सारा खेल मेडिया के लोकों का होता है, किस समय किस प्रकार से अनालिशिस करना, लेकि मैं इतना कहूंगा, कि मैं कोई चुनाओ के समय काम करने वाली सरकार नहीं चड़ाता हूं, अब मेरा दस साल का रेकॉर्ड देखेंगे, तो एवरेज, फ्राइड, सेटेड, संडे, मैं हंदुस्तान के किसे ने किसी कौने में गया हूं, जनता के बीच में रहा हूं, और इसलिए मेरा जाना निरंतर चलता रहता है, और चुनाओ में मैं मानता हूं कि लोकतंतर का उत्सव ऐसा है, कि सभी राजनितिक दलों का कर्तब हैं, कि जादा से जादा लोकों क बीच जाएं, जाकर के एक प्रकार से प्रशिक्षन का काम होना चाहिए, समवाद होना चाहिए, विचार विवर्स होना चाहिए, तो मैं एक राजनितिक शेत्र के खारकरता के जाते यह दो फेस का सवाल है, मैंने ऐसा जर्शा बर्फन, बहुत कम चुनाव में देखा है, जो मैं इस बार देख रहा हूँ, एक प्रकार से चुनाव, जनता जनार्दन लट रही है, सुशासन के लिए लट रही है, अपने सपनों को साकार करने के लिए लट रही है, एसा मुझे लगता है, साइद, मैं तो साइद एक निमित हूँ, इस बार मेरा जरा ज़्डा उत्सा है लोगों के लिए जाने का हूँ, और पहरे के तोलना में, साइद, मैं ज़्या जाना भी चाहता हूँ, इसलिए कि जो जनता जनार्दन इतने उमंग और उत्सा के थाथ इ यह मुझे अपना करता भी लगता है, और मैं देखता था, जो फर्स राउन हुआ, मैंने किसी दोस्तों को कहा था, कि पहले राउन में, यह हमारे खिलाब जो लोग मोर्चा लगा रहे हैं, बैठे की कोसिज कर रहे हैं, पहले राउन में वो पस्त हो गए, और कल मैंने देगा दूसरे राउन में यह द्वस्त हो चुके हैं, यहने पहले लोगों ने पस्त कर दिया, अब द्वस्त कर दिया मोरी जी, जब कैंपेंड की आपने शुरुवात की थी, तो बड़े हाई नोट पर यह कैंपेंड की शुरुवात हुई थी, आपने कहा, आपने अपने सरकार के पूरे काम का परिचय दिया, आपने डिवेलप्मेंट अजेंडा को लेकर आगे बढ़े, एकॉनिमी पर आप इसके उपर बहुत काम हुआ भी है, अभी इधर अधर एक दो चरल के बाद आते आते, आपने जो है राजस्थान में एक रैली में, एक कॉंग्रेस के मैनिफेस्टो पर एक डारेक्ट अटाक किया, आपने ये तक कहा कि इनका एक स्कीम है जिससे कि ये वेल्ट बिस्ट्रि क्या आपको ऐसा दिखता है? कि मेरा पूरा एलेक्षन केम्प है, दो चीजों पर पहिंद्रीत है, एक हमने समाज कल्यान को लिए, लोग कल्यान के लिए क्या काम किये, और सबसे बड़ा फर्ग है और सरकारों में में ये सरकार में, वो ये हैं कि लास्ट माईल डिलिवरी ये हमारी विशेस्ता है, नीतिया तो सरब कोई सरकार बनाती है, कोई सरकार बुरा करने ले तो आती नहीं है, अच्छा करना चाहती है, तो कुछ लोगों अच्छा करना आता है, कुछ लोग अच्छा होने का इंतिजार करते हैं मैं ऐसा हूँ कि मेहनद करके जो अच्छा हो करूँ मेरा हमेशा ऐसा रहा है अब देखिये मैं चुनाव में लगातार बोल रहा हूं कि हमने गरीबों के लिए चार करोड घर बनाए कि मैं इतना लोगों को कहता हूं कि आप इस चुनावा प्रेटार में जाएं तो मेरी मदद करें कि जुष के गर बनाना भी छूट गया हूं हर को मैं इतनो निकलें गे उनकी सुची में भेजो ता कि जैसे ही मेरा तीसरा टम शुरू होंगा मैं इस काम को आगे बढ़ाना चाहता हूं तीन करोड घर और में बनाना चाहता हूं अब आईश्वान भारत ती ओजना दुनिया के सबसे बड़ी हैं हेल्ट इंशॉरंस और हेल्ट एशॉरंस की स्कीम है यह पच्छपन करोड लोगों को इलाज का भरोसा कि भाई अब आपको मोधी हैं मोधी की सरकार हैं पाँच लाग पर तक का खर्च होगा सम्माल लेंगे इस बार हमने मैंने मैंने इसमार में कहा है कि किसी भी बग का किस परिवार में सब्स working के जो भी सब्स को हम यह पांच लाख लुगा तक मोधी लाज की सूभिदा देंगे। इस पर आमने मैंने मेनिपेंश्तर में यह भी कहा है कि जो आशा वर्कर हैं, आंगणवाडी वरुकर हैं उनको हम इसका बेनिफ़ेट देंगे। तो यह बात हम लोगों को बताते हैं, अब आप देखिए जी हमारे देश में बैंको कर आश्टेकान हुआ है, जो मिलकर जब तक अने के खेल चल दाए ना, पहले कर्चु के हैं जी, सारी बैंके प्राइबेट थी लूट लिया रात व रात, गरीबों के नाम पर लूटा गया लिकिन हमारे देश की बैंक के खस्ता हाल हो गई, आधे से अधिक आबादी ऐसी थी, कि गरीबों के नाम पर लिया लिए लिए लिए, बैंक खाता नहीं किया, यह मोदी ने आकर के बावन करोड बैंक के खाते खोले, और उसका सबसे बड़ा मैंने फाइदा उटाया, खात बैंक बैंक खाते खोले होते तो, इनका बड़ा फाइनांसल इंक्रूजन इस दुनिया में पुरी दुनिया में एक साल में जितने अकांट फिलते होंगे उसे ज्यादा काम हमारे देश में उगए, जल जीवन मिशन हमारे देश में जी, तीन-चार परसंद घरों में भी घर में नल से जल आता था, वो भी जाता था अर्बन लोकालिटी में, आज 14 करोड ग्रामेल परिवारों को नल से जल पहुचा है, अब ये सारे का हमें 25 करोड लोग, गरीबी से बार ऐसे ही नहीं आये, हमने उनको इतना ससक्त बनाए और मे कि गरीब खुद गरीबी को परास्त करें, और जब गरीब अपने महनत से गरीबी को परास्त करता है, उसके बाद उसको गरीबी में वापिस नहीं जाना, ये संकर्प बन जाता है, और वो देश की शक्ती बन जाता है, आज हमें फाहता है, 25 करोड लोग गरीबी से बाहर आ दुनिया इसकी तारीग कर रही है जी और यह एक मोडेल बनेगा यह जो डेवलप्पिंग कंट्री जा हम के लिए मोडेल बनेगा जी अब देखे दोजार चाहुदा के पहले क्या हुथा दोजार चाहुदा के पहले आपके सारे मीडिया वाले निकाल दीजियो फ्रेजाइल फ्रेजाइल फाइव यही एडलाइन होता था आज जी हम वाइबरेंट एकॉनोमी बन गए है आए मैफ है दुनिया के एक सो पचाथ देशों का समू जिसमें चाहिना भी हैं हिंदुस्तान भी हैं जिसको हम कहें कि एक डेवलपिंग कंट्री हैं या जो इमर्जिंग एकॉ आज एक प्रकार से यह इंडिया का प्यर गूप हम कह सकते हैं अब देखे क्या नरीज है नाइंटी नाइंटी एट इंडिया पर कैपिटा जीडिप इस प्यर गूप से तीज प्रतीशत के आस पास थी जहने पूरा ही देशों का थे से उससमें अटल जी की सरकार थी नाइंटी एट में अटल जी की सरकार थी नाइंटी एट से दोजार चार्थ अतर जी के अपने कारखल में यह 30 प्रसंड को 35 प्रसंड ले गए अच्छा अच्छा प्रोग्रेशिवा लेकिन दुरभागे देखे जी दोजार चार्थ में यह सब खिचडी कंपनी आ गई और खिचडी कंपनी ने अटल जी की महानत जोदि उस पर पानी फेर दिया 35 प्रसंड को 30 पर ले आ गए और लोग यानि इन सारी कंट्रीश ने बारत से जादा अच्छा परफॉर्म किया और हमने बुरा किया यूपीय की सरकार में भारत डेवलप्पर की वर्ल की अपेशा और गरीब हो गया हमसे गरीब तो वो भी हमसे आगे निकल गया लेकिन 2014 में हमाई सरकार बनने के बाद 2019 तक में आपको खुशी हो गया हम 30 पर से 37 पर पहुँचा दिया और 24 तक मैं जब पहुचा हूँ यह मामला 42 परसंट पहुच गया है याने 30 छोड़ा था हम 42 लेया और यह हाइयर स्टाइज याने हमारी इंकम दुनिया के और देशों की अपेक्षा बहुत तेजी से बड़ी है अगर आप दस साल के कालखंड में इंफ्लेशन को भी ले जो महंगाई खितनी चर्चा करते ने तो यह दस साल सबसे कम सबसे कम इंफ्लेशन वाला कालखंड रहा है अगर जो कहता हूँ और हकिरकत अधार प्रयू क्रें करने के बाद एच्चिव किया है तो पूरी सरकार को मोबिलेज किया है और लक्ष को पार करने के लिए जी जान से जुड़ गये उसके बावजुद भी मोधी का कहता है उसके तो ट्रेलर है मुझे तो और आगे जाना है और नहीं नहीं आकांग शाहिए और मैं बहुत तेजी से बढ़ना चाहता हूँ देश को लेकर के को अहीं मुझे बताएं क्या चुनाव के अंदर पॉलिटिकल पार्टी ओं के लिए होते हैं क्यां सच मुझे मेडिया का काम है कि हर रच पॉलिटिकल पार्टी के मैंनिफेस्टों की बारी कीसे जांच परताल ताल कहें मैं इंतिजार कर रहा था कि मिडिया करें पहले दिन मैंने एक कॉमेंट तो कर दिया था मैं को आज कर नहीं रहा कि मुझे मैनिफेस्टों देख करके लगता है कि इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिग की छाप है तो मुझे लगा कि मिडिया चौक जाएगा जो अनालिसिस करने तो मुझे लगता है तो मुझे लगता है तो मुझे सच्चा ही लेकर जाना पड़ेगा मैंने काफी दस दिन इतिजार किया कि देश इस मैनिफेस्टों में जो बुराइया है उसको कोई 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 तो कि निश्पक तरिए सा आता है तो अखिर कर मुझे मजबूरन यह सच्चाहिया लेकर का आदे पड़ी आप देखे साब और उनके एक महासाय ने अमेरिका में इंटर्यू के दिया है तो तो इनेरेंस टैक्स की बार ले आए पच्वन प्रसंट टैक्स आपकी प्रपर्टी अब मैं विकास और विरासत की बात करते हैं तो मैं अर्वेल्ड रिडिविश्टिविशन की बाद करते हैं और उनके आज तक का इतिहां से वो करेंगे क्या तो फिर मेरी जिम्मे मरी इट्साप मेरी रिस्पोंसिबिलिटी है कि मैं देश वाश्यों को बताउं कि भी ये इस दिशा में ले जा रहे हैं अब आ उनकी हकिकों तो गयाधार पर मुझे बताना चाहिए वो मैं बता रहा हूँ अब उन्हें कहीं सभूपा छोड़ दिया तो मैं भी वो जन्रा लेके गूंगा ये सवाल आपके मन में कैसे आजाता है भारती जनता पर्टी की विचारतारा साहब है जी हम अपनी विचारतारा के अधार पर कारकम को लेकर के मैनिफेस्टों को लेकर के देश के सामने जात बोधी जी राहुल गांधी ने एक बात और कही है वो कहते है कि जब वो सरकार अगर उनकी आएगी तो वो एक national x-ray कराएंगे इसी से जोड़ा सवाल है इसलिए मैं पूछना चाहा हूँ एक national x-ray कराएंगे बात सिर्फ caste census की नहीं है जो कि वो करते आएं उस पर भी आपका है कितना धन है कितनी institutions में भागिदारी है और उसके basis पर हम इस पूरे system को redistribute करेंगे इसको आप कैसे दिखते हैं सबसे पहले तो इस देश में जो लोग अपने आपमो राजनीती के एक्षपर्ट मानते हैं कि जो लोग बेश के उतार चड़ाव को बड़ी बारी के से अध्यन करते हैं सबसे पहले उनका दाइत्व हैं कि वो ऐसे लोगों को पूछे कि जीश परित्रीतियों का वर्ना आप कर रहे हों अगर यह सही है तो सप्ता साथ पैसर साल तो आपने राज किया बहें यह जन्मदाता है आप हो और आपने अब तक कि बरबादी लाएगियों पहले उनका जबाब मागो भई नंबर वान नंबर तो एक्सर का मुश्व का मुश्व का मुश्व हर परिवार में जाना गर गर चापा मारना अगर किसी अनाज के डिब्य में किसी महिला ने अपने घहन पाके रखे हैं उसको भी एक्सरे किया जाएगा उनके घहने ले लिया इंगे जमीनों का हिसाब किताब के आजाएगा और फिर उसको रिडिस्टिबूस करेंगे यह दुनिया में एक माववादी विचार ने सब किया हुआ है दुनिया बरबाद हो चुकी है यह पूरी तरह अर्बन नकसल उस सोच का सीधा सीधा प्रगड़ी करण है और इसलिए मैनिफेस्टों आने के दस दिन के बाद भी यह जो जमात आए दिन लिख्धा पटी करती है ना उचूप रही है उनके उनके प्रोटेक्शन में चूप रही है तम मेरे जिम्मेवारी बन जाती है कि देश को जगाना कि देखिए आपको लूट रही है और दूसरा पार्ट है डॉक्र मनमोहन सिंग्जी उनके हर बार कहा है कि जो भी संपत दियोंगे इस पर पहला अधिकार किसका होगा तो हिसाब किदा बोसाफ है वो क्या करना चाहते है आपने ये भी आपने ये सवाल भी उठाया है 2006 का एक वीडियो जो वाइरल हो रहा है इसमें मनमोहन सिंगी न कर वो मुसल्मानों को दे दिना चाहेंगे और 2004-2014 के बीच में उन्होंने चार-पांच वर ऐसा करने की कोशिश की भी है अरे भाई ये तो बड़ा इंटरेस्टिन सवाल आपने पूचा है तेरा मेरा जवाब लंबा हो जाएगा लें देश के लिए मुझे बताना पड़े अब कॉंग्रेश का इत्यार देते हैं नब्बे के दसक से यह मांग उठी है देश में समाज का एक बहुत बड़ा तप्पा है जिसको लगता था कि हमारे लिए कुछ होरा चाहिए उसके लिए अंदोलन हुए है नब्बे से पहले कॉंग्रेस ने पूरी तरह इस बात को ख नब्बे के पहले कंगा दसक है फिर उनको जितनी भी कमिशन बने जितनी कमिटिया बनाई उसके भी रिपोर्ट्स ऑबी सी के विचार के पक्ष में आने लगे अब उनके भारोसे कोगी वो न कारते रहें रिजक करते रहें दबाते रहें नब्बे के दसक में उनको उनकी वोट बेंक की राजनीतिक अनुसार उसको टन दिया जाए। उन्हों पहला पाप के क्या। नाइन्टीज के दसक में करना टका में उन्होंने धर्म के आधार पर आपको याद होगा। करनाटर के में उन्होंने धर्म के आधार पर मुसल्मानों को OBC गोशित कर दिया यानि देश के OBC को नकारना उस विचार को दबाना उस विचार को रिजेक्ट करना लेकिन राजरीती खाकर मुसल्मानों को OBC गोशित कर देना केंद्र से कॉंग्रिस गई दोजार चार तक यह प्लान ठप रहा, उनका इरादा पक्का नहीं हुआ, दोजार चार में उफिराए, तो आते ही आंद्र में मुस्लिम को OBC कोटा इस देना ताय का लिया, मामला कोट में जाके उलज गया, अब OBC के 27 परसंट जो आरक्षान में मिला हुआ है, भारत के संवस संविधान के मुलभूत भावना के प्रकाश में दिया हुए, 27 परसंट सहद लगाने के उन्होंने तहरी करती है, डाका डालने की कोशिश की है, 2006 में नेशनल डेवलप्मेंट काउंसल के मिटिम भी हैं, NDC की मन मोहन जीन ने बयान पर भाट बड़ा हंगामा हो गया है, दो साल कॉंग्रेट पूरी चूप रही है, 2009 के गोश्रापत्र में है, फिर से इसका जिकर किया, 2011 में, केमिनेट नोट है इसका, 2011 के केमिनेट नोट में ओभी सिखे, 27 परसंट हिस्चा डाका डाल करके उसमें से मुसल्मानों को दे देना, उन्होंने ताई किया जी, 2012 UP असफल कोशिश की फाइदा नहीं हुआ, 2012 आंद्रा हाइप कोड ने इसको रिजक कर दिया, रद कर दिया, कानूनी जज्मेंट आ गया, एसी में गए, सुप्रिम कोड में गए, वह भी उनको कोई रिलिफ नहीं मिला, 2014 के गोशना पत्र में भी, दर्व के आधार पर आरक्षण की बाद कहीं है, जबकि हिंदुस्तान का सम्विधान जब बना, तब तो कोई RSS वाले, BJP वाले सम्विधान सभा में नहीं थे, बा पाई किया था, कि भारत जैसे देश में धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं दिया जा सकता, दोजर चोबीस के चुनाव में आप देख रहे हैं, उनका मैनिफेस्ट और मैने का, इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिग की छाप है, और मुस्लिम लिगी नीतिया उन्होंने अप जिस परकार से लोग बापा साब आपड़ करते हैं, अपमानित करते हैं, S.C.S.T. के आरक्षण पर भी खत्रा तलवार लटका देते हैं, O.B.C. का तो जीना मुश्किल करतेंगे, क्या मुझे देश की जनता को प्रसिक्षित करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, मैं सभी जो भी बिद्वान लोग हैं, जो कलम के धनी हैं, जो निस्पक्ष हैं, उनका इदाइत्व बनता हैं, कि ऐसे थमाइद देश को वो एचुकेट करें, सही चीज़े बताएं. कॉंग्रेस का कहना है कि उन्होंने ऐसा specifically नहीं बोला है, जो कि उन्होंने manifesto में बोला है, उन्होंने लिखा है कि encourage और assist करेंगे students को belonging to the minorities, उन्होंने ये कहा है कि will ensure minorities receive their fair share of opportunities, ये बोला है, तो इसको आप कैसे पढ़ते हैं, मतले उनके manifesto को? मुझे पकड़ने की जरूते हैं, मैंने 1990 से आपको हिसाब दिया है, ये, 1990 का हिसाब देखोगे, उसके बाद आप क्या कहोगे मिझे? अब मुझे उसमें अनालिसित करने की जरूते हैं नहीं पड़ती है, आपको 1990 से लेकर के Dr. Manmohan Singh के दोजान नहों के बयान तक और सारी मुझे जो को एक टेबल पर दे करके देखोगे तो आप बिलकुल इसवे से क्या निकालोगे भाई? मैं नहीं निकाल रहा है, हरे को यहीं निकालना पड़े जब हम मतलब की यह कहें करके यहां जाएंगे वो. और यह जो भागीदारी की बात करते हैं इंस्टिटूशन में कि जाजेज OBC नहीं है, मीडिया में OBC का रेप्रेजेंटेशन काम है, इसको आप कैसे दिखते हैं? अब मुझे बताइए, जो 2014 में हम आए हमने ऐसी कोई निती बनाई है क्या? जो जिसके कारण किसी को रुकावट हो जाए तो यह उनके पाप है, उनके पापों को देश भुगत रहा है, अगर उन्होंने सच्चे अर्थ में सेकुलरिजम किया होता, सच्चे अर्थ में सामा जिक नाई किया होता, वोट बेंक की राजनिती न की होती, तो यह उनको आज इस प्रकार से जूठे कागजों को ले करके घुमना नहीं पड़ता, मुझे विश्वास है कि दस साल से में जो कर रहा हूँ, सिती एसी आएगी, कि जितनी बाते हैं उनका जवाब हमी देंगे, करकर के देंगे, हर एक को योग जिनाय देंगे, आज हमारे पहले देश की राजपती आदी वैसे कैसे बढ़ी थे, हमारी सोच के काड़ बढ़ी, हमें तीन बार राजपती बनाने का मोकाव आया है, एक बार अटल जी के समय, दो बार मेरे समय, पहली बार हमने किसको बनाय माइनोरिटी को बनाया, अब्दूलकलाम जी को बनाया, मुझे मुका मिला पहला तो किसको बनाया, दलित को बनाया, दूसरा मुका मिला तो किसको बनाया, आदिवासे महला को बनाया, तो यह हमारे आचरम से पता चलता है, कि हमारी सोच के आएजी. मोधी जी आपने एक बात और कही है और इसको में एक लंबे सवाल से भी जोड़ना चाहता हूँ आपने कहा है कि अगर इनका गटबंधन सरकार बनाएगा तो ये PM बाय रोटेशन होगा ये डिसाइड नहीं कर पा रहे है कि किसको PM बनाएगे तो एक एक साल के लिए सब लोग PM बनेंगे ये डाई डाई सहर मुंख्यमंध्री की डाई सहल एक मुंक्यमंत्री रहेंगे डाई सहल दूसरा शोर आटा दो कि दाइसनाहिल के बाद वो मुकर गए है, यहने खुद की पार्टी के साथ दोका किया, खुद की पार्टी के अंदर उनी दोका करने के उनकी प्रवुर्ती, वो तहीं, इसका मतलब ऐसी फॉर्मुला कॉंग्रेस के दिमाग में होना यह पुरुवन है उसमें, और मैंने अभ किस अप्रत करें अप का नाम तो होदा चाहिए पुरुद किसी के नाम दीज़ेए,, कोई तो नाम देना पडेगा झालना, क्रिकेट गिटी टीम होती है, वो भी कैप्टन बदाती है, कभडी की टीम होती हो वो भी कैपटन बता ती है, आप बता नही competitive mode, आप बतानी हो कि इ अब एक पीम एक साल रहेगा, तो आएगा पूरी नई सरकार बनाएगा, कैमिनेट बनाएगा, तो फ्पर समारो चलते रहेंगे पांच साल और क्या होगा जिए और देश संकर समारो उलते रहेगा, वो उलते रहेगे, अब कोई देश ऐसे चल सकता है, इतना बड़ा देश ज देखी है, मिली जुली सरकारों का दोर देखा है, आज दुनिया में भारत के प्रतिक विस्वाफ बड़ा है उसका कारण, भारत के एक सो चालिस करोड लोगों ने एक स्थी मजबूत स्पस्ट बहुमत वाली सरकार बनाई, तो कोई भी भरोसा करेगा, यहां, इस सरकार के पात मेंडेट है, मिली जुली सरकार पर कोई भरोसा ही नहीं करता है, और इतना बड़ा देख, ऐसे थोड़ा चल सकता है, लेकिन आज देख की राजनिती ऐसी है, कि कोई एक पार्टी कितने ही बहुमत से क्यों न जीते, उसने रीजनल एस्पिरेशन्स को ओनर करना ही होग और इसलिए हमें पूर्ण बहुमत मिला, फिर भी हम सरकार NDA की बनाते हैं, NDA के साथियों को लेकर बनाते हैं, क्योंकि एक पार्टी को पूर्ण बहुमत मिलने के बाद भी देश के राजनिती उजवल भविश के लिए, देश के लोकों के एस्पिरेशन्स के लिए, रीज ये करेक्टर NDA ने डेवलोप किया है, भार्ती जनता पार्टे ने करके दिखाया है, आपने रीजनल एस्पिरेशन्स की बात की तो उसकी बात हम लोग करेंगे, एक सवाल और जिससे पहले क्यों सपर आते हैं, आप आपोजेशन की सारी पार्टी, जराहुल गांधी, कॉं पार्टे दे दिया है, और 2014 में इनके पात EDE थी, इनके पात CBI थी, तो हार क्यों गए पर, मेरे होम मिनिस्टर तक को जल में डाल दिया था, तो हार क्यों चे गए वो, अगर EDCBI से चुनाव जीते जाते, तो EDCBI का काम तो इतने सालों तो कॉंग्रेस ने किया है, वो जीत जाते हैं जी, और इतना बड़ा देश एक मुंसिपाल्ड का चुनाव फिक्स ने कर सकते हो भई, जरा करके देखो, यह संभव होता है, क्या दुनिया को मोरग बना, लेकिन दूख इस बात का है, कि ऐसी बाते करने वालों को आप मीडिया के लोग उनको पूछने के बज़ जी, मैं मानता हूँ पिछले कई दिनों से, इंडी ऐलाएंस के लोग इतने निरास हो चुके हैं, कि अभी उनको बहाने डूनना बहुत जरूरी बढ़ दाया है, क्योंकि पराजय के बाद भी लोगों के सामने जाने के लिए कि उनको तरी, इसलिए मैं समता हूँ शायद व कि पराजय के तर्क क्या होंगे, शायद उसी की उनकी इंटरनल एक्सरसाइज आएगे। आप से कुछ सवाल पूछना चाहते हैं। कि इशूस को शुप हो रहे हैं। कि नहीं हमारी सोच है। और एक मानविय सम्वेदना का भिषय है। और मैं मानता हूँ कि अच्छा हूँ और रगदेख जी ने इतनी चुनाव के आपाधापी में भी। उनके शांतुनाना देने का प्रयास किया है। ये पूरी तरह मानविय वहवार है। मैं भी है। अब मुझे मैं बताता हूँ कि शायद कुन सा चुनाव मुझे आप नहीं है। लेकिन राहूल जी कहां कहीं पर हुआई जहाज मैं कुछ गड़बर हुआ। तो मुझे पता चाला तो मैंने तुनतनों को फोन किया। मैंने का भे आपको कुछ धिकत भी ये क्या हुआ है। ये हमारा करता भी मनता है। मैं गुजरात का मुखिमत देता। और दमन में मेडम सोनिया जी पिर हमारे एमध पतेल सहे। वो सारे लोग उनका हेलिकॉप्टर एगनम से क्रैश कर गया। मुझे पता चाला मैंने तुनत फोन किया। मैंने का मैं यहाँ से आपको एर अबुलन भेजता हूँ। तो एमध भी ने मुझे कहाँ नहीं है। अभी बिलकुल हम लोग सरामत है। यह बाठीक है, हलिकॉप्टर को लुक्षान हुआ है। लेकिन हमें कुछ प्रक्लिप नहीं हुई है। एक बार सोनिया जी कासी गई थी एलेक्शन केंपेंड में और वहाँ उनको तभी जिगनम खराब हो गई। तो मैंने तुरंट यहां से सब को भीजा। मैंने का भी देखो क्या मामला है। यह का हवाई जादो उनको। तो यह एक तो मेरे समस्कार भी है। और मैं मानता हूँ कि यह राजनेती से परे होते हैं चीजे। करगे ही मैंवार होना है चीजे। Sir, regarding the guarantee schemes, in Karnataka Congress promised five guarantees and they after coming to power they delivered that one, they as per their promise they are delivering that one. Now, whereas, in BJP, BJP is more in the last election you lost the only 66 seats you able to win there BJP able to win there. Now, again, Yadropa Ji's leadership and his son's leadership is more focused on this reason, some people are surprised in the future. Actually, in your mind, how can BJP now be a seat in Karnataka? Number one, Karnataka की जनता पश्याताप कर रही है कि हमने इतनी बड़ी गल्ती कर दी, इनको बिठा दिया, तो जन्समर्दन नमारा कम नहीं हुआ है, जन्समर्दन नमारा बड़ा है. लेकिन इन्होंने इतने ही कम समय में हैं, CM कौन अभी भी वह बात सैटल नहीं हुए है, शपत हुआ है CM का, लेकन सैटल नहीं हुआ है. अपने आपको CM मानने वाले लोग बहुत है उसमें. आप कानून बहुता देखिया है, चर्मरा गई है, बंबलास हो रहे हैं, हत्याएं हो रही हैं, आर्थिक स्थिति पूरी तरह कंगालियत के स्थिति में हैं, बादे तो बड़े-बड़े कर दिया हुआ हैं, और फिर टै अब बहुता कि तार दोका भी कर रहे हो, जब हमने कहा कि भी हम इन लोगों को आईश्मान काड देंगे, बड़ देंगे, फिर इप्ट और लगा अगर को उसमें बेहिमाने नहीं करें चाहिए, अभी जब हमने का हम सतर साल से उपर के, किसी भी वर्क के व्यक्ति होगे, इ आप बताप कोई सोच सकता है, जब बैंगलूरू, दुनिया में हमारा बहुत बड़ा देश की इजद बढ़ाने में बहुत बड़ा रोल है, दुनिया में जब जाते हैं तो बैंगलूरू कहते ही, ऐसा लगता है वो जैसे परिचीत है, तैक हब के रूप में जाना जाता आपने देखते ही देखते इसको टेंकर हब बना दिया, और टेंकर में भी माफिया सही चल रही है, पानी के लिए लोग तरस्व हैं, अगर ये जो हालत हुनोंने कर दी है, अब युवाओं के स्कॉलर से, आपने संख्या भी कर दी, एमांट भी कम कर दी, यहने एक के बाद आप एक आपने ऐसे नेगेटिव काम किये हैं, जिन मुद्धों को लेकर के बोट मांगा, उन मुद्धों को आप बोट देनी पर रहे हैं, अचा डेप्टु CM, वो अपने भाई के लिए बोट मांग रहे हैं, और वो खुद CM बन सके, इसलिए सब खेल खेल रहे हैं, वो CM स हटे इसके लिए भी खेल खेले जा रहे हैं, जहां तक भारतिय जनता पार्टी का सवाल है, हम टीम स्पिरिट से काम करने वाले लोग है, भले मेरी टीम ने मोदी को आगे किया, लेगे मेरी पूरी टीम काम कर दिये जी, उसी प्रकार से ये दूरप्पा जी हमारे स्वाफ भी है, और हम आगे बढ़ रहे हैं. आगे प्रणी सरकार थी आर वहां राउट था उसमया, मैंने कुझ को आगे पूरी टीम को यहां बुलाया था, जा प्राइम स्ट्रम मैंने उस उनकी तरम में इनको बुलाया था, बैठ करके मैंने चाहिए, पहले हम जल संचय के योजना हमाने बनानी चाहिए, अब जहां तक स्टेट डिजास्टर रिलीफ फंड का सवाल है, हमारी सरकार ने पहले ही जो कैंदर का हिस्सा होता है, वो उनके यहां बैंक के खाते में जमा करके दे दिया हुआ है, जी, हमारी इंटर मिनिस्ट्रेल टीम उसने भी प्रभाविक शेत्रों में जो नियम है, बदद ही हो जो हमने नहीं बनाई, कई दसकों से हैं, उसकी अनुसार वो टीम महां गई है, जा करके उसने सर्वे किया है, और हर बारचा होता है, जीसे मैंने हाँ गुजरात में भूकम प जा, बारत सरकार ने एक टीम भेजी, उन्होंने सर्वे किया, उन्होंने हेसाब के रव लगाया, अब ये सारी प्रोसेश चली, आचार सही ता आ गई, तो हमने एलेक्शन कमिशन को कहां भी है, हमने विशय है, हम इसको जैसा ही आप पर मिशन देंग, हम देना चाहते है, अब राशे रिलिज भी कर चुके है, उस नियम के अंतर कर, मोदी जी थोड़ा साभ, हमारे सांग, हमारे एंकर जुड़े हुए विलास बड़े, या आप से कुछ महराश्र के बारे में बात चीत करना चाहते हूँ, नमस्कार, महराश्रा कुट नमस्कार, महराश्रा कुट शिवसेना और NCP टूटी है, उनके दो पार्टनर आपके साथ है, जो दो गूठ है आपके साथ है, क्या उद्धव ठाकरे जी और शरत बार जी के साथ, या उनके पक्ष में, आप कोई एक सीमपतिकी लेहर देख रहे हूँ? दिखे, पहली बात तो मैं महराश्रा के सभी लोगों को मेरा नोश्कार और अच्छी बात है कि मैं अलग से महराश्रा के विशे बोले के अपसे बात बात बाहूँ? अब देखे, ये बात सही है कि वहाँ लंबे अर्से से मिली-जुली सरकार चलती है, बिलास राव देश्मुक थे, तब से लेकर का आप देखिए, इवन शरत पबार भी जब मुख्यमंत्री बने थे, वो भी और नोबहुमत के साथ अकेले नहीं बन पाये थे, दूसरा महरास्टा का दुरभागे रहा है, कि लंबे अर्से से पांच साल तक कोई एक मुख्यमंत्री रहा नहीं है, एक भी वेक्ति पांच साल मुख्यमंत्री रहे हैं, और पूरी सरकार बेदाग रही है, पूरी सरकार लोगों का भला करने वाली सरकार रही है, अब सिंपती हमारे साथ होनी चाहिए है, कि जो लोग हमारे साथ चुनाव लड़े हैं, जो लोग हमारे साथ चुनाव लड़ करके महाराचा के लोगों से भोट महागा, लेकिन मुख्यमंत्री बनने के खुद के व्यक्तिकत महत्वकांच्छा के कारां और उसमें अहंकार भर गया, इसके कारण आपने बारा साथ ठाकरे के जमाने से बनी बनाई जोडी को दोका दे दिया, और उसका लोगों को गुस्षा है, बीजेपी के प्रती सिंपत्य है, दूसरा, शिवसाना के अंदर जो तुफान खड़ा हुआ या एंसिपी के अंदर जो तुफान खड़ा हुआ, वो साफ साफ दिखता है कि जब आप अपने परिवार के लोगों को ही प्राक्निता देते हैं और बाक्यों को नहीं देते हैं, तो कभी ने कभी तो कठी राइप होती है, सरद्राव के घर में जो मुसिबत है उनके पारिवारी जगड़ा है, बतिजा समाले के बेटी समाले है, यहां भी इनका जगड़ा यही है, और कोई सक्षम नेता उपर आए, कि खुद का मानता हूं हमारा देश इस प्रकार के पारिवारी जगड़ों के परती नफरत करता है, सिंपती नहीं करता है, तो यह बिलकुल ही आप सिंपती सब्द लेकर के, सिंपती दिलवानी के अगर कोई कोशिश करता है, तो मैं समाता हूं वो भी फेल जाने वाली है, लोग नफरत करते हैं लोग ऐसी चीजों को स्विकार नहीं कर सकते हैं कि यह तुम्हारे घर के जगड़े तुम घर में निपनो महाराश्चा को क्यों परबाद कर रहे हो तो गुस्सा है तूसरी बात है जहां तक कि आज सिंदेजी के नेतुरत में जो सरकार चल रही हैं भारती जनता पार्टी का जयादा सिटे होने के ज़ए त्याग किया है त्याग मह राष्टा की भलाई के लिए किया है हैं कुछ लोगों को लगता है कि हम सीयं बनना चाहते नहीं हैं ऑशे पराम सम्द सके नहीं बने महारास्टा की जनताओं को हमने कन्विन्स किया है कि हम महारास्टा के लिए जीते हैं, हमारे लिए नहीं जीते हैं और इस चुनाव में ये सिंपती हमारे पक्षम है कि इतना बड़ा दल एक मुख्यमंत्री सफल रहा हुआ मुख्यमंत्री वो अच डेप्टी सीम बन करके भी एक प्रकार से खुद के सम्मान को छोड़ करके आज भारतिय जनता फारटी सिर्फ और सिर्फ महरास्टर के उजव मुख्यमंत्री सिर्फ महरास्टर के साथ आगे बढ़ना चाहिए और ये बाप महरास्टर के जनता को समझा रहे हैं उनको कन्वे कर रहे हैं और महरास्टर के जनता बहुत पोजिटिव रिस्पॉंड रही है महरास्टर में बीजेपी शिवसेना और एंसेपी की महायूती बनी है लेकिन इस चुनाओं में आखरी समय तक सीटों की खिचातान बहुत चल रही है अभी तक टिकट का वितरन भी बहुत जगा पे नहीं हुआ है ये महायूती पर एक बड़ा सवाल नहीं है खड़ा करता मुझे रखता है ये जो पहले दो वाक्य बोले ना उसके सिवाए बाकी सब जो बतायर वो उन लोगों का प्रॉब्लेम है वहां सीटे तैनी हो पा रही है वहां निरनाई नी हो पा रहा है वहां पैरलल चुनाव लड़े जा रहे है इस बाजू तो ऐसा ही बीज वादू च चल पड़े है जी और वैलिन एडवांस कर दिया है सिवसेना बीजेपी और नसीपी ए तीनों ने इसको कर लिया है सामने जो नकली पार्टियों का मेलाब मेलाब है वहां नहीं हो पा रहा है जी उल्टा है कितनी सीटे देखते हैं आप माराश में पिछली बार एक तालिस हम बहुत ताकत के साथ आगे बढ़ रहे हैं बोड भी बढ़ेगा सीट भी बढ़ेगी सर दुहसर सत्रा में आफे की सरकार ने शरत पवार जी को पद्म विभूशन दिया था जो देश का सेकेंड हाइस सिविलियन ओनर है लेकिन पिछले मंगल बार को शरत पवार जी ने एक कहे दिया मराठी में पते मराठी ता समना ले कि मोधी जी देशा से नवे पुतीना है आप नए पुतीन बन रहे हैं आप इस कमेंट को कैसे देखते हैं मैं उनका आधर करता हूँ आज भी करता हूँ और मैं मानता हूं सारवजनिक जीवन में लंबे अर्सा तक जिन जी लोगों ने काम किया है और हमारे साथ रहे न रहे हमारे विरूद बने वो अलग बात है यह तो बहुत बड़ा कॉंट्राडिक्शन है लेकिन वो घर्वकर है जहां तक मेरी पार्टी की सोच और व्यक्तिकर तुप से मेरी सोच अब देखिए हमने भारत रत में दिया तो किसको दिया प्रणों मुकर जी नर्से माराओ चौदरी चौनान सेंग जी करपूरी ठाको और इस देश में किसे ने क्वेस्चन नहीं क्या मधिज्या अप इनको क्यो पारत रत रत देने हैं सब को लगता है यार ये डूठा डिजोर्टा किस दर्गे थे हमारे खिलाप डेर सारी बाते वोनों बताई हुई ऐसे लो हैं लेकिन निर्ने उसके आधार पड़ी होता है आप पद्मो पुरस्कार देखें मुलायम सेंग जी असम के तरून गोगई जी पीए सांगमा जी जमीर जी एसम कृष्णा जी आप देखें जी सारे लोग हैं दूसरी पारे जोगे हैं हमनों को पड़ दिया हम पड़ देते उनको अपने अपने प्रेक्षेतर में जुनका अप्रणी के एन योगदान है देश के लिए जोगो मने किया है एवर देश का है दल का नहीं है जी यह मोदी की परस्टनल पॉपर्टी नहीं है यह भारती जिन्तापार्डी का उस पर कपी रैट नहीं है जी तो मैंने पूरा पद्मो पुरसकार तो मैं मानता हूं कभी पुछे अर्थ पे सम्मान बना दिया, इतना बड़ा काम उन्हें किया है, अगर तारीफ होनी चाहिए, इस भात की होनी चाहिए, कि आप बहुत बड़े सोच वाले लोग हैं, कि आप ऐसे ऐसे नेने करते हैं, ये क्वेस्टन नहीं होना चाहिए, कि आपने उनको क्यों दिया देने के बाद भी उन्होंने ऐसा स्टेक्मेंट, ये शर्ती थोड़ा होता है, अगर मैं पदमा देता हूँ, मरे लिए चूप रहना, ये को एग्रिमेंट थोड़ा होता है, ये गिव औन टेक फॉर्मूला नहीं है जी, मोधी जी थोड़ी सी बात उत्तर प्रदेश की करत हैं और दमखम के साथ जो है पूरे परिवार को उन्होंने वहां से उता रहा है, खुद कन्नौच से लड़ रहे हैं अखिलेज जी, डिम्पल मैनपुरी से लड़ रही हैं, फिरोजाबाद, आजम गड़, तमाम जगे से उनके परिवार के लोग लड़ रहे हैं, हो सकता है कि कहते हैं कि गांधी लोग भी शायद वापस अमेठी और राइबरेली से लड़े, तो इस उसमें आप इस चुनाव को कैसे देखते हैं, रहुल जी आप जितने गर्व से सब उतरे हैं, सब उतरे हैं सब उतरे हैं, चार बार बोल रहे हैं, ये मजबूरी है, परिवार के लड़ना, फैमिली मेंबर के लोगों के लड़वाना, ये ही खेल है, अचा ये पहले इखटे नहीं है, ये कहा है, भई, पहले भी इखटे आचुके हैं, बार बार इखटे आचुके हैं, लेकिन उतर प्रदेश की जनता को अपना भविष्य क्या है, उसकी समझ पूरी है, और इसलिए मैंने पार्लामेंट पर कहा था, कि आज उत्तर प्रदेश की और देश का हाल ऐसा है, कि बड़े बड़े नेता, लोग सभागे मैदान से भाग रहे हैं, राजस्पा गरास्ता खोज रहे हैं, और हुआ ऐसा ही है, बड़े लोग ने चुनाव लड़ने के लिए त्यार देगे जी, लेकिन हमें जिम्मेबारी के साथ काम चल रहा है, सब को साथ लेकर के चल रहा है, और मुझे पक्का भी स्वास है, कि अब शायर कुछ बचेगा नहीं हुदा, कुछ नहीं हुदा, दो हजार चौदा से बहतर परफॉरमेंस हो, उनका कुछ बचेगा ही एक सवाल और आप इसका पाट जवाब दे चुके हैं, इसलिए मैं उसको संक्षेप में पूछूँगा, ओपोजेशन कॉंग्रेस सब आपके पीछे कहता है कि सरगार जो है, एडी, CBI, Intelligence Agency का इस्तेमाल कर रही है, आपने कहा है कि एडी, Independent है, सिर्फ एक सवाल यह है कि ऐसा को या थंडे बस्ते में डाल दिया गया या ड्रॉप कर दिया गया, इस बारे में एक जावशाब शुचा जाब पहरे बात है, एक भी केस ड्रॉप नहीं किया गया है, जो अदालत कहें कि वही होगा, हम को निर्णे ने अगे, इस वातन्त्रा है, दूसरी बात है, अगर इन संस्ताओ का जन्म इसी काम के लिए तो काम नहीं करेगी या, और अदालत इतरी बड़ी है जी किसों को जमाना दे जरी अदालत, तो अदालत देखती होगे नहीं, और ब्रस्टाचार के मामले में हम कम से कम उसको लाइट नले जी, सच पुच में देश में चर्च अज गुना सिद्ध हो चुका है, सजा हो चुकी है, फिर भी आप भाथ हुचा कर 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 फोटो निकल वा रहे हो, आप ब्रस्टाचार का महिमा मन्न कर रहे हो, इस देश में ये अलोचना का विशय होना शही है, ब्रस्टाचार को न्यू नूर्मल के रुप में ट्रिट नही है, देश के लिए ठीक नही है, काप इसको न्यू नॉर्मल बनाते है, और मैं देख रहा हूँ देरे देरे असा बातान बनाए जा रहा है, आँ ठीक है यार वा तो चलता रहता है, यही तो देश गरीब आद मी मर रहा है जी, हमने कैसे भी करके इससे देश को मुक्त करना चाहिए, रिजॉल्फ होना चाहिए कंट्री का, वो नहीं बड़ाई जी, और मैं तो मानता हूँ देखे, मैं मैं कुझो कोशिस कर रहा हूँ, एक है, सिस्टेम को पॉलिसी डिवन बनाओ, टकल नोजी को भर पूल लाओ, आज हमने पहले प्रदान मंत्री कहते थे एक रु पहले जाता है, पूरे सौ पहसे पहुंते है, डारेक मैनेटिवेट टांसपर्च, क्यों हो, सिस्टिम को सुधार होई, हमने जैम पॉर्टल बनाया, को करुप्शन को कम करने इक दिशा में मारा बहुत बड़ा कदम है जी, दूसरा समाज को भी जगाव, समाज को भी आदत मांता, उसमें कुछ मात्रा में, ये जो सिर्फ हमारा विरोध है, इतले उनका समर्दन कर देना, ये शोभा नहीं देता है, आपने पिछले कारिकाल में काफी बड़े काम किये, आर्टिकल 370 कुरत किया, CAA को लेकिया है, मगर ओपोजिशन लीडर इस कैंपेंड में सब कह हैं कि अगर वो सरकार बनाएंगे तो इन सब को जो है, CAA को रिपील कर देंगे, मम तब एनरजी खास करके कह रहे हैं, CAA को इंप्लिमेंट नहीं होने देंगी, इसको आप कैसे देखते हैं, पहली बात है, कि जिसको भारत का समभिदान समझा है, इसको भारत के फैडरिल स् करते हैं, तो नहीं कर सकता है, जो भारत सरकार के विशे हैं, वो भारत सरकार करेगी, जो राजय सरकार के विशे हो तो राजय सरकार करेगी, लेकिन जनता को मुरग बनाने की फैशन होगी है, जनता को अंधरे मेरा कर देंगे, इसलिए भूलते रहते हैं, दूसरी बात है, मैं चालेंज करता हूं, कॉंग्रेस पार्टी कल प्रेस कॉन फ़कर करके बता दे, कि हम 370 बापीश लाएंगे, क्योंकि 370 हंटने के बाद, ये लोग समीधान की इतनी बड़ी बाते करते हैं, बाबा साब अमवेडकर के नाम पर हमको इतनी गालिया देते हैं, हिंदुस्तान में बाबा साब अमवेडकर का समीधान फुरे देश में लागू नहीं हुआ था, जम्मू कश्मीर में 70 साल तक भारत का समीधान नहीं लगा है, ये हमने आकर के भारत के समीधान, और वहां दलीतों को पहली बार आरक्ष्रम मिल रहा है, वालमी की समाईज वहां रहता है, आप पहली बार आरक्ष्रम मिल रहा है, ये सब क्या बाते करते हैं जी, और उनकी हम्मत है क्या, फेस कॉनफरन्स करके बोले, कि हम 377 फिर से वापी लाएंगे, हम्मत है, कोई भी दल हम्मत है तो आजाए मैं दलना, बोदी जी बंगाल की तरफ चलते है, वेस बेंगाल में जो है, इस बार चुनाओ काफी जोरो में लड़ाई हो रही है, पिछली बार जब आप 2019 में 18 सीट लाए ते 42 में, तो लोग चकित रह गए थे, लोगों को उमीर नहीं थी कि आप 18 सीट लाएंगे, इस बार आपके एक नेता ने कहा है कि 36 सीट आ सकती है, राजनाज जी ने म मोदी नाम के किजी व्यक्ते को प्रजयन मिलती बनाए, तो ऐसे एक जमात है, जो देश के मेंडेट को स्विकार कने को तयार नहीं जी, अब हाकीकत है भई, कि देश की जनता हमको समर्थन दे रही है, आपने हिसाब लगाया तक नहीं होगा, नहीं होगा, तो यह आपकी ग अब जनता जनादन का विस्वाद बन रहा है कि देश में एक स्थी मजबूत सरकार है, बंगाल में भी उसका परनाव अच्छे मिले और T.M.C. के सासन में महलाओं पर चो अत्याचार हो रहे है, संदेश खाली की जो घटना है, पुरे देश को हिला दिया है, और उसका गु कुर्सा निकलना है, बस्वाभात करह ता है, आपने देखा क remove note of dare, क्या कभी आपके horr Brief T.V. वालों, इतने सारे note of dare, कभी पकड़ के देखा का दा है।. पिछले पूध但 को सालों में आप लगातार 50k करोड के dare, 300k करोड के dare, 300k करोड के dare, 200k करोड के dare, देश चौग गया है जी आप कितना इसको दबाने कोशिश करो लेकिन देश के दिल दिमाग में स्थीर हो चुका है यह लूट लूटने वाले लोग है तो इस बार जी तो और बड़ी होगी बिलकुर क्लिन स्विफ कर रहे हैं उदीशा को कैसे देखते हैं उदीशा में आपने जो है बीजेटी का ना अधर पर हमें समर्थन देते रहे हैं तो बीजेडी का हमारा नातवोरा राज्य के अंदर हम बिलकुल उडिशा की पूरी अश्मिता करतम हो रही है बही उडिशा की असमिता संकट में है उडिए लेंगवेज वो खतरे में आ रही है और मैं नी मानता को उडिया के तो अब उडिशा की सामान ने मानवी के अंदे एस्पिरेशन साइजी और मुझे लगता है कि हमें सेवा का मोका मिलना चाहिए हम उडिशा को कहां से कहां पहुंचा कर देंगे उडिशा से बात बिहार की भी करते हैं बिहार में आपने फिर नितिश जी के संग वापस जो है आपका गड़बंदन उनके साथ है उस गड़बंदन के साथ लड़ रहे हैं कैसे देखते हैं पिछली बार 49 सीटे थी आपकी 40 में क्या इसको रिपीट कर पाएंगे पहले एक तो हम चुनाओ एसेंबरी का साथ लड़े थे बाद में हो कही गए फिर बापिस आए तो हम जो जनता का मैंड़ेट है उसके अनुसार साथ में है जहां तक जन समर्थन का सवरतल में बिहार में ही था जो जन समर्थन में देख रहा हूं इतनी गर्मी में कोई पैं कि बिहार में पहले हम एक तो साथ हार जाते थे शायद इस पार एक वी नहीं हा रहेंगे चारिस में चारिस एक भी नहीं हारेंगे बहुत बड़ा ब्यान है अब उदी जी एक परसनल सवाल आपसे करना चाहूंगा आपने बहुत इलेक्षन देखे हैं आप गुजरात में लंबे समय रहे हैं, ये आपका तीसरा चुनाव है सेंटर में, मैंने देखा है कि समय समय पर चुनाव चुनाव से आप पर पर परस्नल अटैक अक्सर होते जाते हैं, कहीं पर कभी बोला जाता है मोदी को गोली मार दो, कभी बोला जाता है सर फोड दो, अभी हाल फिलाल में तर दाहुल गांधी ने भी आप पर कुछ आपको कुछ ऐसे शब्द बोले हैं जो कि परस्नल अटक के तौर पर उनको भी देखा जा सकता है. यह ऐसा मोधी के साथ क्यों होता है? मोधी के साथ क्यों हो रहा है इसका जवाब भुर पात मेरे पात महीं है. लेकिन यह सवाल मोधी को क्यों पुर्शना चेह है? यह सवाल इस देश में चर्चा का होना चेह है, कि सार्वजन एक जीवन में है. अखिर मोधी का गुना क्या है? वो पी-म बना वो ही गुना है ना? मतलब आप जो भी गाली देते प्रदान मंत्र को देंगे. अब प्रदान मंत्री को इस प्रकार से सर फोड़ देंगे, अब आथ मैरी महां को गाली देना. और मैं हरान हूं जी भारत के राश्पती पर किस प्रकार का कटास किया गया था. शर्मा है इस प्रकार जिवास्या प्रोग थिए तो, मैं हमेज़ा मानता हूं जी, मधड़ता ही मेरा परिव मोदी जी अगर एक सवाल मैं यह समझना चाहूं कि यह जो तीसरा ट्राम होगा आपका वो पहले दूसरे से अलग कैसे होगा पहले अलग कैसा गया तो बैस सामान या मानवी की जो जरुवत थी उनको मैं डिर्स करना चाहता था मैंने उद देश हमें काम किया और उस समय देश कि इन तर प्रति नफ्रट का सता इस सर्कार के पुछ नफट्यान रिस्वाद मिया मुझी वीस्वांड घर घर झालु जो दूसरा कारकर था तर ट्राम था उै ऑश पो मैंने कुछ को परनाम दिखाएं को ब्स्वाद घर याल आग ten हम हाग गर सकτε हम दुनिया तर एक कंव अब आगे जो मेरा कारखाल है मुझे इस जो हतासा मैं से विस्वास में परिवर्तित हुआ, आकांख्छा में परिवर्तित हुआ ज़ एक अश्पिरेशन के अंदे परिवर्तित हुआ, अम मुझे देश को तीसरी आर्थिक महाश्क्ती बना रहा है। लिकि यह जो मैं 11 से 5 पर लाया उसी की continuity है जी इमें 5 बोर बीनिकामा और 3 वाला अच्छा ऐसा नहीं हो सकता है तो पहले मनमौन सिंह की जमाई पर 11 तक थे हम जोर लगा करके 5 पर ले आए अब जोर लगा करके 3 पर ले जाएंगे तो हम हर चीज में continuity करना चाहते हैं अब जैस से बिजली है हमने बिजली पहुंचाने का बड़ा भ्यान चला है बिजली पहुंचा दी है अम मेरा लक्ष है पीम सिर्व की गर्व योजना और जीरो बिजली बिल और मैं हर घर पर पर परिवार का बिजली का बिल जीरो हो दूसरा अतिरिक्त बिजली जो हो वो बेचे कमाई करें तीसरा जमाना इलेक्ट्रिक वहिकल का आएगा मुझे आत्मे निर्फर होना है एनर्जी के सेक्टर में और इसलिए मैं चाहूंगा जो इसके पास भी स्कूटी हो मोटर हो जो भी हो उसका चार्जिंग अपने घर में हो जाए और सोलार से हो जाए मतलब आज उसका जो ट्रांसपोर्टेशन का महिने का हजार दो हजार रुप्या खर्चा आता है वो भी जीरो हो जाए ये त्रीवीद बेनिफिट नागरी को और देश को परियावन का मेनिफिट देश को आज पैट्रोलियम इंपर्ट करना के जो अर्बो अर्बो डॉलर जा रहे है भार वो बंद हो जाएगा तो मल्टीपल बेनिफिट वाला योजना अब जैसे स्टार्टर फब मैनुफेक्ट्र बनाना है मुझे इनोवेशन हब बनाना है यानि मैं एक बिलकुल नए अरिया पर देश को ले जाना चाहता हूं और पड़े कॉंदेंस का और वी 2047 में विक्सित भारत बने क्लियर हो इतलिए मैं कहता हूं 24 by 7 for 2047 यह मेरा मिजाज आए इस पर अलग से चर्चा करनी पड़ेगी आपको हमारे ग्रूप में साथ आज विलास मुझ से सुबह एक सवाल पूछ रहे तो मैंने का आप मोदी जी से सुझी पूछना डारेक्ट एक तベジャласт Kyaw7 आपने आपकी पूरी हित्रा में बहुत सारे रहें का सामना किया है ईसी हालत में भी आप टफ डिसिजिं लेते हैं कैसा कर पाथे किछ मैं तर दोप डिसिजिए और हूं के भी मैं सही डिसिजिएन लेता ह।ब कोई टप डिसिजिए अज़ बहुते हैं, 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 बहुते ह वे शरीय प्रेना से मैं करता रहता हूं। ये कोई परमात्मा की देन है। परमात्मा नहीं मुझसे कुछ काम लेन नताय किया है। किसी परपच के लिए परमात्मा ने मुझे भेजा है। और इसलिए मैं ये जो बाकी तुफान चल रहा है। उससे बहुत परे रहता हूं। लेकिन इस तुफान में शान्त कैसे रहते है। मुझे उससे परे रहता हूं। मुझे शायद परमात्मा ने यही राह दिखाई है। कि तुम उन चीजों में मतूल जियो, तुझे कोई बड़ा काम करना है। तुम अपने काम में लगे रहो। तो परमात्मा का निर्देश है, परमात्मा की इच्छा है, परमात्मा की यूजना है। और शायद यह उसी का निमीत तो कुछ है। इसी तो जुड़ा सवाल था कि आपको हम लोग देखते हैं को आपका शडूल मिलता है। आप इतना ट्रेवल करें दिन में पांच चार छे रहली वो भी कोई इस प्रदेश में तो कोई दूर दूसरे प्रदेश में तो इस सब में आप फिट कैसे रहते हैं। कौन सी ऐसी शक्ति है जो आपको यह दुड़ संकल्ब दे रही है आगे बढ़ने का। पहली बाद तो मैंने कहा न कि यह मैंनी कर रहा हुजी। यह इस्ष्वर ने तय किया हुआ है। इस्ष्वर ने मुझे शायद इसी काम के लिए भेजा है। क्योंकि मैं जिस परिवार में पाना हुआ हुआ हूँजी। मेरी माने कुछ पड़ी लिखी नही ती। कुछ नहीं देखा था। मेरा कोई पुलिटिकल बैक्राउंड नहीं है। और इतने ओगड़ा देश इतना कामी इस्ष्वर नहीं करेंगा तो कौन करेंगा है। और मेरे लिए दो इस्ष्वर हैं। एक जिसको हम देख नहीं पाते हैं। और दूसरे वो जो जन्ता जनार्दन है। मैं जन्ता जनार्दन को भी इस्ष्वर का ही रूप मानता हूं। और दूसरा परमात्मा के प्रति मेरी अपार्स रद्धा है। शायद परमात्मा ने मुझे इस काम के लिए भेजा है। जन्ता जन्राव दिन्न आशिरवाद भी हाई शक्ति जहां तक मैं काम क्यों कर पाता हूं। मैं जी मैं मेरे लिए जीता नहीं हूं। मैं मेरे लिए जन्मा हूं। मेरे मन में हमेशा रहता है कि मुझे जीतना समय मिला है। इसका पल पल मैं देश के कामा हूं। जहां तक मैं दौडता तुर मैं आए, छोक कंत्रा एक बहुत बड़ा उतस्व है फेस्टिफबおい अधिर ओधित है जंता जनादन के दर्शन करनाली सीद है जह कितना पूजनादन के दर्शन करना चाहि है लोककंत्र का एक उत्सव है जिसमें सम्वाद होना चाहिए जितना ज्यादा तो मैं इसको एक बैसे हम घर में कोई बड़ी पूजा करते हैं ला है कैसे इन्वाल होते हैं मेरे लिए पूजा का समय है मेरे 140 करोड देवता उनकी मैं पूजा कर रहा हूँ उस भाव से मैं चलता हूँ लगा रहता हूँ मैं खब जाता हूँ ठकता नहीं हूँ भगवान को देख के आता हूँ मोदी जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका आपने अपने समय इतना समय निकाला आपके नारे की तरह इस बार हमारा भी एक नारा है अगली बार अगली बार सिर्फ न्यूज 18 पर आठ पार बहुत बहुत धन्यवाद आपने अमनों को समय दिया चलिए बहुत बहुत बहु आप लेजिए, आप लेजिए